यूठ आइकान के तौर पर भी आपको देखा जाता है, किस तरह से आप इसे बढ़ाना चाहते हैं, युवाओं को ज़्यादा ज़्यादा आप उसमें जोड़ना चाहते हैं? मुझे राजनिती में, समाजनिती में काम करने के प्रणा मेरे पिता सिंगली है, मेरे लिए रोल मौडल है, तो निचे तुम से मैं जो मोका समाजनिती में और राजनिती में काम करने का मिला, यह मेरा भाके सुमझता हूं, पद यह सिद्धी नहीं है, पद एक काम करने का माद अधिकारी उसे हुई बात और एक प्रॉल्म है तो उसको सौल करना भविष्ण में हमारे शहर के लिए क्या ज़रुवत है हमारे शहर के लोगों की ज़रुवत क्या है senior citizen लोगों की ज़रुवत क्या है women's employment के लिए क्या करना चाहिए व्यूथ के लिए क्या करना चाहिए और अलग-अलग sectors में sports है अस्टा करिकुलर है उसके लिए तो एक एक अनुभा हुजा है तो बविश्व में उस अनुभाव को समाज के हीत में बढ़ाने का प्रहास में निच्छी तरुप से करूँगा नाइक साब का सपना है कि नाइबभी को एक अंतराष्टी सर बनाने का जहां बहतर आरूग सेवा हो बहतर एजुकेशन हो बहतर इंफ्रास्ट्रक्शर हो वो सपना कहीने कहीं अधूरा राराव जरने गणेजी नाइक साब का समाजनीती में राजनीती में आनुभाव प्रशासन के उपर उनका एक अंकुष और उनका कंट्रोल उसकी समझ और सही में लोगों की समस्या जानके उस समस्या को समाधान करने की शमता ये नाइक साब का अनुभा उसमें बड़ा है और उनकी इरादेने का नाम आज पूरे महारास्ट्रा में आज पूरे भारत में और पूरे विश्व में है तो हर फैसलिटी हमारे शहर में अच्छी हो और हमारे सीटी हेल्दी सीटी जिस शहर का इंफरस्ट्रक्चर अच्छा है जिस शहर में एजुगेशन अच्छा है जहां पे सभी लोग अच्छे से रहते हैं ऐसे एक अच्छे तरीके से एक हेल्दी सीटी करके हमारे शहर का नाम हो और उसके लिए काम करना, यह मैं महतोबुन समाझता हूँ देखे कि हम सभी परिवार के लोगों को कारे करता हूँ को उन्होंने सुचित किया कि यह समय ऐसा है कि इस समय हमारे शक्ति से हम जो भी कुछ कर सके यह हमें इस शहर के लिए करना है, लोगों के लिए करना है और उन्होंने यह भूमी का एक उनका करता भी न समझत के नभी उंबई के कुटूंब प्रमुक है और उनको सही मार्गदर्शन इस शहर के लोगों को देना है और उनको सुरक्षित रहने की जिम्यदारी उनकी है यह ऐसा उन्होंने बाके लोगों को दिला कि खुद उन्होंने इरस्पोंसिबिलेटी ली खुद राउन पे उतरे उन्हें हमें का कि सच्चे युद्धा की परक इरनभूमी में होती है और ऐसे समय आपको खुद को सुरक रखते हुई अपने कुटूमबा को सुरक्षित रखते हुए जो भी काम आप कर सके आपके अनुभोस से युद्धा से वाभ करो और उन्होंने खुद बहारा के जो जहां पर ज़रुवत है और उन्होंने विजिट की प्रशाषन की खामिया दिखाई जहां पर अन्या हो इस और नया दिनेह अनरेके एंने उनकी भूमिका कही है और उनको देखते हुए उनके उपध की विछारों के उपड़ये काम करने वाले सबी लोग यह सब बहर है और उनकोन एक काम करने का प्रैस कि और यह में निच्छी दूप से मानता हूं कि कुछ पत पे एक पावर सेंटर में न होते हुए उन्होंने ये भूमिका बजाए इस वक्ट जो पेंडेमिक एमर्जेंसी चल लगी है इस जोर में बच्चों के सिक्षा जो खासकर गरीब तपका है जो अ आने वाले बच्चे उनको एजुकेशन को लेकर बड़ी समस्या पैदा हो गई है क्या आगे की भूमिका है सर्थ पैंडेमिक में सबसे महतोपुरून हेल्थ सेक्टर है अभी सद्यस्तिती में इसका संकरमन रोकना और लोगों को पेशन्स को ट्रीट करना और भविश्य मे अगर कोई वापिस ऐसी परिस्टी निर्मान हुई तो उसको फाइट करने के लिए इंस्वा सच्चर तयार करना इस शॉट टम और लॉंग टम प्लाना में करने पड़ेगे उसके साथ में सबसे महतोपुरून चीज ए एजुकेशन अभी सभी गरीब अमीर, CBC, I.B, प्रा सेंडर गवर्मेंट से, स्टेर गवर्मेंट से क्या गाइलन आ रही है, कभी स्कूल ओपन हो रही है, लेकिन महानगर पालिगा के स्थर पे हमें अभी एक जावरुता हम लोगे में में लानी पड़ेगी हमको उसके लिए भी सोचना पड़ेगा, देखिए अगर आप e-learning श स्क्रीन के सामने क्या बच्चे बेट पाएंगे, पैरन्स उसको उनके साथ बेट सकेंगे, यह सिलाबस कवर पकर पाएंगे और उनको बच्चों को कितना सिखने को मिलेगा, अगर हम लोग ऑनलाइन ही एजुकेशन अगर आगे बढ़ाने वाले तो महानगर पालेगा के ब किचस लों को ट्रेनिंग देनी पड़ेगे, तो यह सब चीज हमको एक धाचे में बठाना जरूरी है, तो उसके लिए अभी हमारे स्थर पे हम लोग काम कर रहे हैं, लेकिन अधरनी नाइक साब ने जो आयक तो मोद है है, उनको भी उनको पतर लिखाए कि जो पालेशी अधरनिंग है, उनके बच्चे, उनको भी एज्जूगेशन की सुरक्षता हमें देनी जरूरी है, और उसके लिए महानागरपालिक आपको नाइक साब ने अलट किया है, उनको ने काया कि जब तक नभी उंबई से करोना पूरी तरह से नहीं जाता तब तक ही में फालो चा पर उनका अंकोश और उनकी मन की सच्च धारना निछी तुरूप से नभी उंबई को करोना मुक्त करेगी. आज की बाच्चित में बस इतना ही दीजिए हमें इजाज़ा तेकिन आप देखते रहिए TV1 इंडिया, नमस्कार.